आज की क्लास में हम Time and distance के पार्ट फिफ्थ को कवर अप करेंगे। तो स्वागत है आपका Examination 27 में। बहुत ही शानदार तरीके से क्वेश्चंस को हल करेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 45 से हल करेंगे। इससे पहले के सभी क्वेश्चंस को हल कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से देख लीजिए। तो देखिए क्वेश्चन क्या है। ए तथा बी की चालों का अनुपात तीन अनुपात चार है। एक निश्चित दूरी बी ने 24 मिनट में तय की है। इस दूरी को तय करने में ए कितना समय लेगा? तो देखिए ए और बी की चालों का अनुपात तीन अनुपात चार है। निश्चित दूरी को तय करने में बी ने 24 मिनट, बी जो है किसी दूरी को तय करने में 24 मिनट का समय लेता है। इस दूरी को तय करने में ए कितना समय लेगा ये ज्ञात करना है। हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, ए और बी की स्पीड का Ratio दिया है, चाल का अनुपात हमें तीन अनुपात चार दिया है, स्पीड का Ratio दिया है तीन अनुपात चार, तो टाइम का Ratio क्या हो जाएगा? इसके बिल्कुल अपोजिट, क्योंकि स्पीड और टाइम एक दूसरे के पूरक होते हैं। तो देखिए ये टाइम का Ratio आ गया इन दोनों के बीच। तो देखिए तीन की वैल्यू किसके बराबर होगी? चौबीस के बराबर होगी। क्यों होगी? क्योंकि देखिए किसी निश्चित दूरी को बी ने 24 मिनट में तय की, तो तीन की वैल्यू क्या है? 24 के बराबर होगी। तीन किसके बराबर होगा? 24 के बराबर होगा। तो एक किसके, एक की वैल्यू निकल जाएगी। तीन से काट देंगे 24 को, कितने बार कटेगा? आठ बार कटेगा। तो देखिए एक की वैल्यू आठ के बराबर है, एक की वैल्यू आठ के बराबर है, तो चार की वैल्यू कितने के बराबर होगी? तो देखिए तो ये हो जाएगी चार गुणित आठ, चार गुणित आठ हो जाएगी, और आठ चौके बत्तीस, बत्तीस मिनट। तो ये जो है इस दूरी को तय करने में कितना समय लेगा? बत्तीस मिनट का समय लेगा। ये इस दूरी को तय करने में बत्तीस मिनट का समय लेगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक कार किसी दूरी को दस घंटे में तय करती है। यदि इस यात्रा की आधी दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा शेष आधी दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से पूरी की हो तो यह कितनी दूरी है? तो देखिए क्वेश्चन को समझिए। किसी दूरी को एक कार जो है किसी दूरी को 10 घंटे में तय करती है, कार किसी दूरी को 10 घंटे में तय करती है। यदि इस यात्रा में आधी दूरी 40 किलो, वो जो आधी दूरी है 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है और शेष आधी दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है, तो यह दूरी यह पूरी, तो यह कितनी दूरी है, यानी कि शुरू से लेके एंड तक का distance कितना है ये ज्ञात करना है हमें।
तो हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये टोटल दूरी हो गई, आधी दूरी को जो है वो 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है और जो शेष आधी दूरी है उसे 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है। आधी दूरी 40 किलोमीटर प्रति घंटा और आधी दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की दूरी तो से तय करता है। और ये टोटल दूरी तय करने में उसे 10 घंटे का समय लगता है। टोटल दूरी तय करने में 10 घंटे का समय लगता है। तो हल करते हैं, देखिए। तो क्वेश्चन देखिए, एक कार किसी दूरी को 10 घंटे में तय, किसी दूरी को बोल रहा है, दूरी नहीं दी है हमें, तो दूरी को एक मान लेते हैं हम, एक मान लिए। फिर बोल रहा है आधी दूरी, एक का आधा कितना हो गया, एक बटे दो, एक का आधा एक बटे दो हो गया। आधी दूरी को 40 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से तय करता है और शेष आधी दूरी, शेष आधी दूरी को देखो, एक में से आधा तो एक बटे दो और आधी दूरी बची, फिर आधा, एक बटे दो धन एक बटे दो कितना होता है, एक होता है। शेष आधी दूरी को फिर के 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तय करता है, तो उसे टोटल समय कितना लगता है, 10 घंटे लगता है। ये देखिए, पहले आधी दूरी 40 किलोमीटर की प्रति घंटा की चाल से और शेष दूरी 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है, तो 10 घंटे में पूरी यात्रा कर लेता है वो। तो हल करते हैं इसे, देखिए। तो देखिए दो गुड़ी चालीस कितना हो गया, एक बटे अस्सी हो गया, धन दो गुड़ी साठ, दो गुड़ी साठ कितना हो गया, एक सौ बीस हो गया, एक बटे एक सौ बीस बराबर दस चल रहा है। इन दोनों का एलसीएम कितना आ जाएगा, अस्सी और एक सौ बीस का एलसीएम कितना आ जाए, दो सौ चालीस आ जाएगा, दो सौ चालीस एलसीएम आ जाता है। देखिए अस्सी दो सौ चालीस से कितने बार कटता है, तीन बार कटता है, और तीन का गुणा एक के साथ करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। धन एक सौ बीस से दो सौ चालीस कितने बार कट रहा है, दो बार कटेगा, और दो का गुणा एक से कर देंगे तो दो आ जाएगा।
बराबर दस। तो देखिए तीन और दो कितने हो गए? पाँच, और दो सौ चालीस का गुणा दस के साथ हो जाएगा, क्या हो जाएगा ये? दो हज़ार चार सौ हो जाएगा। पाँच की वैल्यू दो हज़ार चार सौ के बराबर है तो एक की वैल्यू कितने के बराबर होगी? तो पाँच से काट देंगे इसे, तो ये पाँच से कितने बार कट जाएगा? चार सौ अस्सी बार कट जाता है। तो टोटल दूरी कितनी आ जाएगी? चार सौ अस्सी किलोमीटर। टोटल दूरी चार सौ अस्सी किलोमीटर निकल के आ जाएगी, ऑप्शन नंबर बी। देखिए इसे सूत्र से भी हल किया जा सकता है। देखिए इसे फार्मूले से हल करने के लिए देखिए फार्मूले क्या है, two S one S two upon S one plus S two गुणित टोटल टाइम। तो देखिए दो गुणित एस वन की वैल्यू यानी कि पहली चाल कितनी है? चालीस किलोमीटर, और दूसरी चाल कितनी है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा, बटे में S one plus S two चालीस धन साठ। टोटल टाइम कितना लग रहा है उसे? दस घंटे लग रहा है। तो देखिए चालीस और साठ कितने हो गए? सौ हो गए। तो देखिए चालीस और साठ सौ हो गए, बटे में क्या है ऊपर अंश में दो गुणित चालीस गुणित साठ गुणित दस। तो देखिए दो जीरो से दो जीरो कट गए, छः को चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस और अड़तालीस का गुणा दस के साथ होएगा तो कितना हो जाएगा? चार सौ अस्सी किलोमीटर। ये आ गया आंसर, ये देखिए चार सौ अस्सी किलोमीटर आ गया आंसर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक व्यक्ति बिंदु ए से बिंदु बी तक चार किलोमीटर प्रति घंटा की गति से जाता है तथा वापस बिंदु बी से बिंदु ए तक छः किलोमीटर प्रति घंटा की गति से लौटता है। ए से बी तक पहुंचने तथा बी से ए तक आने में लगे समय का अनुपात क्या होगा? तो देखिए क्वेश्चन में पहले ए से बी तक चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है, फिर बी से ए यानी कि वापस छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है। तो स्पीड का Ratio क्या निकल गया? स्पीड का Ratio निकल गया छः अनुपात चार। स्पीड का Ratio निकल गया छः अनुपात चार। तो टाइम का Ratio क्या निकल जाएगा? बिल्कुल इसके विपरीत चार अनुपात छः।
तो देखिए स्पीड का Ratio क्या निकल गया, चार किलोमीटर चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जाता है और छः किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। स्पीड का Ratio निकल गया चार चार अनुपात छः। तो टाइम का Ratio बिल्कुल इसके अपोजिट हो जाएगा, छः अनुपात चार हो जाएगा। तो देखिए ये सरल हो जाए हो सकता है, दो चार दो तीन छः और दो दूनी चार, तीन अनुपात दो, तीन तीन अनुपात दो होगा ऑप्शन नंबर ई। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक व्यक्ति जो पहाड़ी से ढलान की अनुदिश चार से एक बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तथा ढलान की विपरीत दिशा में तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल सकता है, पहाड़ी के ऊपर जाकर वापस आने अपने प्रारंभिक स्थान पर पाँच घंटे में आता है, वह पहाड़ी पर कितनी ऊंचाई तक चढ़ा? तो हल करते हैं देखिए। तो देखिए दोस्तों, कोई व्यक्ति, तो ये ढलान देखिए, ढलान से जो पहाड़ी के ढलान के अनुदिश यानी कि यहाँ ऊपर से चा, जो चार से एक बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा की चाल, चार से एक बटे दो प्रति किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से इस तरफ आता है वो, और चढ़ाव की तरफ ढलान की विपरीत दिशा में यानी कि इस दिशा में, इस दिशा में चार से एक बटे दो किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से आता है और इसकी विपरीत दिशा में वो तीन किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। तो उसे जा जाने और आने में पाँच घंटे का समय लग रहा है, पाँच घंटे का समय लग रहा है। तो देखिए पहले वो जा रहा है तो टी वन मान लेते हैं इसे, फिर वो आ रहा है तो टी टू, और ये दोनों जाने और आने में कितने समय लग रहा है उसे, पाँच घंटे का समय लग रहा है, पाँच रहा है। तो हल करते हैं देखिए इसे, T one plus T two बराबर ये हो गए जाने और आने, जाने में समय धन आने में समय, दोनों को मिलाए तो पाँच घंटे आ रहा है। तो देखिए टाइम बराबर क्या होता है, टाइम बराबर क्या होता है, distance अपॉन स्पीड। तो distance क्या है, दूरी हम x मान लेते हैं, हमें दी नहीं है तो दूरी को हम x मान लेते हैं, x, और जाने में किस चाल से जा रहा है वो, ढलान की तरफ चार सही, ढलान की विपरीत दिशा में तीन किलोमीटर की गति से जा रहा है, ऊपर चढ़ रहा है, तो चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटा आ गई। धन टी टू की वैल्यू देखिए, अपन ने दूरी को एक्स मान लिए और वो उतर की किस स्पीड से रहा है, चढ़ाई से, चार सही एक बटे दो, चार सही एक बटे दो देखिए चार दूनी आठ और एक नौ, नौ बटे दो, तो नौ बटे दो। तो दो ये पूरा काम कितने घंटे में कर रहा है? पाँच घंटे में कर रहा है। तो देखिए एक्स बटे तीन धन एक्स, ये दो ऊपर चल जाएगा तो टू एक्स हो जाएगा, टू एक्स बटे नौ बराबर पाँच। तो देखिए तीन और नौ का एलसीएम कितना आ जाएगा? तीन और नौ का एलसीएम आ जाएगा नौ बटे, देखिए तीन से तीन से नौ को डिवाइड करेंगे तीन बार जाता है और तीन का गुणा ऊपर होगा तो ये तीन एक्स हो जाएगा धन नौ का भाग नौ में कितने बार जा रहा है? एक बार जा रहा है और एक का गुणा दो के साथ होएगा, दो एक्स के साथ कितना हो जाएगा? दो एक्स हो जाएगा बराबर पाँच। तो देखिए नौ का गुणा पाँच के साथ हो जाएगा, नौ पाना पैंतालीस, थ्री एक्स धन टू एक्स बराबर पैंतालीस। तीन और दो कितने हो गए? पाँच एक्स बराबर पैंतालीस। तो एक्स का मान कितना आ जाएगा? एक्स बराबर नौ। तो यानी कि नौ किलोमीटर ऊंचाई तक पहाड़ी पर चढ़ा, नौ किलोमीटर ऊंचाई तक पहाड़ी पर चला। ऑप्शन नंबर डी आ गया। अगले क्वेश्चन पे चलिए। एक रेलगाड़ी एक रेलगाड़ी अपनी सामान्य गति से कुछ दूरी तय करती है। यदि इसकी गति छः किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो यह दूरी चार घंटे में कम समय में तय की जाती तथा यदि इसकी गति छः किलोमीटर प्रति घंटा कम होती तो यह दूरी छः घंटे अधिक समय में तय की जाती। यात्रा की कुल दूरी कितनी है? तो देखिए क्वेश्चन को समझिए। अपनी सामान्य सामान्य गति से कुछ दूरी तय करती है, इसकी गति छः किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती। अगर इसकी गति छः किलोमीटर प्रति घंटा अधिक होती तो चार घंटे कम समय लगता, चार घंटे कम समय लगता दूरी तय करने में। अगर इसकी स्पीड, और फिर सेकंड कंडीशन में बोल रहा है इसकी गति छः किलोमीटर प्रति घंटा कम होती तो छः घंटे अधिक समय लगता है। तो यह यात्रा की कुल दूरी कितनी ये ज्ञात करना है। हल करते हैं। देखिए देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को हम एक फार्मूले से हल करेंगे। तो देखिए सूत्र क्या है, S S one upon S one into T, T हमारा टाइम हो जाएगा बराबर S plus S two upon S two into T two, ये टी वन है। तो देखिए एस क्या है, सामान्य गति, सामान्य स्पीड यानी कि एस रहेगा, फिर स्पीड में वो छः किलोमीटर बढ़ा रहा है, एस प्लस सिक्स हो जाएगा कितने की स्पीड है, स्पीड ये एस वन का मान कितना है हमारा, छः हो गया, और तो चार घंटे कम समय में दूरी को तय कर लेता है, यानी कि टी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, चार आ जाएगी बराबर। देखिए नॉर्मल स्पीड तो ऐसी है धन, फिर अपनी स्पीड को वो कितनी कम करता है, हाँ छः किलोमीटर प्रति घंटा कम करता है, तो माइनस कम करता है, पहले छः किलोमीटर बढ़ाता है फिर छः किलोमीटर कम करता है। एस टू की मान कितना है, छः है, और टी की वैल्यू कितनी है, तो उसे स्पीड छः किलोमीटर घटाता है तो उसे छः घंटे अधिक लगते हैं दूरी को तय करने में, तो टी की वैल्यू, टी टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, छः आ जाएगी। तो देखिए छः से छः कट गया, दो तिया छः और दो दूनी चार। तो देखिए अब आगे हल करते हैं। तो देखिए दो का गुणा ये पाँच एस के साथ और ये छः के साथ हो जाएगा, तो देखिए ये हो जाएगा टू एस धन छः दूनी बारह और बटे में तीन है बराबर पाँच ऋण एस ऋण सिक्स, ये एस और ये ऋण सिक्स, तो तीन का देखिए इधर आ जाएगा तीन पक्षांतर होके, तो क्या बचेगा उधर, two S plus twelve equal to three S, तीन का गुणा इधर होएगा थ्री एस हो जाएगा ऋण छः थ्री अठारह। तो देखिए टू एस का पक्षांतर एस एस वाले एक साइड कर लेते हैं, चर एक साइड और अचर एक साइड कर लेते हैं, तो क्या आ जाएगा एस बराबर क्या आ जाएगा, अठारह और बारह कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा, इस साइड आ जाएगा अठारह इस साइड आ जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो अठारह और बारह तीस हो जाएगा। तो एस की वैल्यू कितनी आ गई, तीस आ गई। एस क्या निकल गई हमारी स्पीड पता चल गई हमें। तो अब हम टाइम निकाल लेंगे। टाइम निकालने के लिए देखिए ये दोनों इस इक्वेशन या इस इक्वेशन किसी में भी एस की वैल्यू पुट कर दीजिए तो टाइम निकल जाएगा हमारा, क्योंकि टाइम बराबर और डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो ये तो distance into upon speed, but तो ये देखिए स्पीड हो गई बटे में, बटे में स्पीड हो गई और ऊपर वाली डिस्टेंस हो गई, तो एस की वैल्यू पुट कर देते हैं हम। तो देखिए तीस हम इस इक्वेशन में रख रहे हैं, तीस धन एस वन का मान सिक्स है बटे एस वन का मान सिक्स इंटू टाइम कितना है, चार है। तो देखिए दो चार दो तीन छः, दो दूनी चार। तो देखिए तीस और छः छत्तीस हो गया, छत्तीस बटे तीन, छत्तीस गुणे में दो है देखिए छत, तो ये हो गया छत्तीस गुणा दो और बटे में तीन, तीन एकम तीन और तीन दूनी छः और बारह दूनी चौबीस। तो टाइम कितना निकल के आ गया, चौबीस। टी बराबर चौबीस निकल के आ गया टाइम। तो देखिए आगे क्या बोल रहा है, तो यात्रा की कुल दूरी कितनी है। तो देखिए हमें स्पीड मिल पता चल गई, टाइम पता चल गया, तो कमी किस बात की है, distance की है। तो देखिए यहाँ पे देखिए distance बराबर होता है स्पीड इंटू टाइम। स्पीड कितनी है तीस और टाइम कितना निकल गया चौबीस। तीस गुणी चौबीस करेंगे तो ये कितना आ जाता है, ये आ जाएगा सात सौ बीस। तो इसका आंसर हो जाएगा कुल दूरी, यात्रा की कुल दूरी कितनी आ जाएगी, सात सौ बीस किलोमीटर, सात सौ बीस किलोमीटर। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक वायुयान अपने निश्चित समय से तीस मिनट बाद उड़ान आरंभ करता है तथा पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी पर ठीक समय पर पहुंचने के लिए उसकी गति में दो सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि की जाती है। उसकी सामान्य गति कितनी है? तो देखिए क्वेश्चन को समझिए। एक वायुयान अपने निश्चित समय तीस मिनट बाद उड़ान भरता है, जो है अपने निश्चित समय से जिस समय उड़ान भरना था उससे तीस मिनट बाद उड़ान भरता है। पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी जो है पंद्रह सौ किलोमीटर की दूरी ठीक समय में पहुंचने के लिए वो अपनी गति 250 किलोमीटर प्रति घंटा की वृद्धि करता है। तो उसकी सामान्य चाल क्या है, यानी कि नॉर्मल स्पीड क्या है, अगर वो टाइम से उड़दा उड़ान भरा रहता है तो किस गति से जाता है ये ज्ञात करना है। तो हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों क्वेश्चन बोल रहा है एक वायुयान अपने निश्चित समय से तीस मिनट बाद उड़ान आरंभ करता है। तीस मिनट बाद यानी कि देखिए उसे उड़ना कितने समय पे था, एग्जाम्पल के लिए समझ लीजिए उसे चार बजे उड़ना था और वो उड़ान कितने बजे भर रहा है, साढ़े चार बजे, यानी कि चार बज के तीस मिनट। तो कितने की देरी हो रही है उसे, तीस मिनट की। तो ये टी वन ये वाला टाइम हो जाएगा, ये टी टू हो जाएगा, और कितने की देरी हो रही है, तीस मिनट। तीस मिनट बोले तो एक बटे दो, आधा घंटा, तो ये आधा घंटा आ जाएगा ना।
आधे घंटे की देरी हो रही है, बराबर क्या आ जाएगा एक बटे दो। तो देखिए एक वायुयान तो T one minus T two बराबर क्या आ जाएगा एक बटे दो, क्योंकि आधे घंटे की देरी हो रही है। उसे उड़ना तो इस समय में था, लेकिन उड़ इस समय में रहा है, आधा घंटा लेट। चार बजे उड़ना था, साढ़े चार बजे उड़ रहा है, आधा घंटे लेट उड़, उड़ रहा है वो। तो देखिए टाइम बराबर क्या होता है, टाइम बराबर होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो distance कितनी है, पंद्रह सौ किलोमीटर की distance है, पंद्रह सौ किलोमीटर की distance है। स्पीड हमें दी नहीं है तो एक्स मान लेते हैं, माइनस टी टू इसी दूरी को, और स्पीड फिर वो क्या है, अपनी ठीक समय में पहुंचने के लिए अपनी स्पीड कितनी बढ़ा रहा है, दो सौ पचास किलोमीटर बढ़ा रहा है। तो पहले तो एक्स किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से जा रहा था, अब ठीक समय लेट हो रहा था तो अपनी स्पीड बढ़ा रहा है। स्पीड कितनी बढ़ा रहा है, दो सौ पचास किलोमीटर, तो एक्स धन दो सौ पचास तो बराबर एक बटे दो। अब देखिए अब इसे हम ऑप्शन से हल करेंगे, ऑप्शन बुक की मेथड से हल करेंगे, बहुत ही लंबा हो जाएगा। अगर मैं ऑप्शन से x की वैल्यू 720 लेता हूं तो देखिए क्या होगा, पंद्रह सौ बटे x की वैल्यू 720, तो देखिए जीरो से जीरो कट गया, क्या बहत्तर से 150 पूरी बार कटेगा, पूरा कटेगा, नहीं कट रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर नहीं होगा। अगर बी की वैल्यू लेता हूँ और 740 लेता हूँ मैं, 740, तो ये चौहत्तर से डेढ़ सौ पूरी पूरा कट रहा है, नहीं कट रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। ऑप्शन नंबर डी लेते हैं, ऑप्शन नंबर डी लेते हैं तो देखिए 750 ऋण सॉरी एक्स की वैल्यू 750 लेते हैं, 750 धन 250 बराबर एक बटे दो चल रहा है। तो आगे देखिए पंद्रह सौ बटे सात सौ पचास ऋण पंद्रह सौ बटे, देखिए सात सौ पचास और दो सौ पचास कितने हो गए, एक हज़ार हो गए, बराबर में एक बटे दो चल रहा है। देखिए जीरो से जीरो कट गए, तो आगे देखिए, पाँच दूनी दस और पाँच तिया पंद्रह, इसी प्रकार एक जीरो से एक जीरो कट गया और पचहत्तर दूनी डेढ़ सौ, तो क्या आ गया दो ऋण तीन बटे दो, इसका एलसीएम बटे में एक मान लीजिए, तो एलसीएम कितना आ जाएगा इन दोनों का दो आ जाएगा एलसीएम, बराबर में एक बटे दो चल रहा है। तो एक, एक का गुणा एक का भाग दो से दीजिए, कितने बार जा रहा है, दो बार जा रहा है, दो का गुणा दो से करेंगे तो चार ऋण दो का भाग दो में दीजिए, एक बार जा रहा है, और एक का गुणा तीन से करिए तो कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। तो देखिए चार में से तीन का कितना बच गया, एक और बटे में दो बराबर एक बटे दो। तो देखिए एल एच एस बराबर आर एच एस आ रहा है, एल एच एस बराबर आर एच, यानी कि ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पर चलिए। मुंबई एक्सप्रेस मुंबई जाने के लिए दिल्ली से चौदह बजकर तीस मिनट पर चलती है तथा इसकी चाल साठ किलोमीटर प्रति घंटा है। राजधानी एक्सप्रेस मुंबई जाने के लिए उसी दिन दिल्ली से सोलह बज के तीस मिनट पर चलती है, इसकी चाल अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा है। ये दोनों गाड़ियां दिल्ली से कितनी दूरी पर मिलेंगी? तो देखिए यहाँ पे ट्वेंटी फोर आवर का समय लिया है, चौबीस घंटे का शेड्यूल है। तो दोनों गाड़ी दिल्ली से चल रही है, मुंबई एक्सप्रेस है जो भी वो भी दिल्ली मुंबई जाने के लिए दिल्ली से चल रही है, और जो राजधानी एक्सप्रेस है वो भी दिल्ली से ही चल रही है। दोनों गाड़ी दिल्ली से चल रही है, यानी कि एक ही दिशा में चल रही है। स्पीड का अंतर है, जो है मुंबई एक्सप्रेस है वो साठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड चल रही है और जो राजधानी एक्सप्रेस अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से चल रही है। तो हल करते हैं, देखिए। तो देखिए दोस्तों डायग्राम से समझते हैं पहले। ये देखिए, ये हो गई दिल्ली और ये हो गई मुंबई। तो पहले क्या चलती मुंबई एक्सप्रेस दिल्ली से, मुंबई एक्सप्रेस दिल्ली से कितने बजे चलती है ये? चौदह बज के तीस मिनट पे चलती है, साठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से। इसकी स्पीड कितनी है? साठ किलोमीटर प्रति घंटा। और फिर बाद में कौन चल रहा है? राजधानी एक्सप्रेस चल रही है, वो भी दिल्ली से चल रही है। कितने बजे चल रही है? ये चल रही है सोलह बज के तीस मिनट पे।
अब और कितने की स्पीड से? 80 की स्पीड से चल रही है। तो देखिए पहले तो टाइम को सेम करेंगे, चौदह बज के तीस मिनट, चौदह बज के तीस मिनट और ये चल रही है सोलह बज के तीस मिनट। कितने का अंतर है? दो घंटे का अंतर है। यानी कि दिल्ली से राजधानी दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस जो है दो घंटे पहले चल रही है, साठ किलोमीटर की रफ्तार से दो घंटे पहले, तो दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगी ये? साठ गुणी दो कर दीजिए तो एक सौ बीस, एक सौ बीस किलोमीटर, यानी कि यहाँ तक पहुँच जाएगी वो। सोलह बजकर तीस मिनट पे, सोलह बज के तीस मिनट पे वो कहाँ होगी? यहाँ पे होगी, एक सौ बीस किलोमीटर दूरी तय कर चुकी होगी। अब देखिए पहली जो है राजधानी एक्सप्रेस कहाँ से स्टार्ट होगी? यहाँ से स्टार्ट होगी सोलह बज के तीस मिनट पे, और मुंबई एक्सप्रेस यहाँ से स्टार्ट होगी सोलह बज के तीस मिनट। दोनों का टाइम समान हो गया। तो देखिए दोनों दोस्तों, ये दोनों गाड़ियाँ जो हैं एक ही दिशा में चल रही हैं। एक चल रही है अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा और एक चल रही है चालीस किलोमीटर, यानी कि आपेक्षिक चाल। जब एक ही दिशा में चल गाड़ियाँ चलती हैं तो उन्हें घटाया जाता है, अगर वे विपरीत दिशा में चलती तो उन्हें जोड़ा जाता। तो यानी कि यहाँ पे एक ही दिशा में चल रही, इन्हें घटाया जाएगा इनकी चाल। तो स्पीड क्या आ जाएगी, आपेक्षिक गति क्या आ जाएगी, बीस किलोमीटर, बीस किलोमीटर प्रति घंटा। स्पीड निकल के आ गई है बीस किलोमीटर प्रति घंटा। देखिए दूरी कितनी है दोनों ट्रेन, पहली ट्रेन यहाँ पे ये सोलह बज के तीस मिनट पे चलती है, दो घंटे पहले चलती है, एक सौ बीस किलोमीटर दूरी तय कर लेती है। तो दोनों की बीच की दूरी कितनी होगी, पहले एक सौ बीस किलोमीटर हो गई दोनों के बीच की दूरी। हमें दूरी पता है, स्पीड पता है, तो हम क्या निकाल लेंगे अब, टाइम निकाल लेंगे। और टाइम बराबर होता है distance अपॉन स्पीड, और distance कितनी है अपनी 120 किलोमीटर दोनों ट्रेनों के बीच की, यहाँ से यहाँ तक, पहली ट्रेन यहाँ है, दूसरी ट्रेन यहाँ है, तो distance आ गई 120, और स्पीड कितनी है ये निकाले हमने आपेक्षिक गति 20 किलोमीटर। तो देखिए कितने बार कट जाएगा ये, जीरो से जीरो कट गया, दो छिंग बारह, यानी कि छः घंटे। छः घंटे बाद दोनों ट्रेनें आपस में मिलेगी, यहाँ दोनों ट्रेनें आपस में मिलेगी छः घंटे बाद। तो टाइम कितना निकल गया, छः घंटे निकल गया। तो अब हमसे क्या पूछा है कि दोनों गाड़ियाँ दिल्ली से कितनी दूरी पर मिलेगी, दोनों गाड़ियाँ दिल्ली से कितनी दूरी पर मिलेंगी। ये दिल्ली हो गया, यहाँ से कितनी दूरी पर दोनों गाड़ियाँ आपस में मिलेगी। तो देखिए हमसे दूरी पूछा है, तो देखिए दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुणित समय। तो स्पीड देखिए, पहले ये वाली गाड़ी यहाँ शुरू से चल रही है, ये तो इधर आगे आ गई तो अस्सी आ जाएगी स्पीड, और गुणित छः time, अस्सी गुणित छः कितना हो जाएगा, ये चार सौ अस्सी हो जाएगा। तो दिल्ली से मुंबई, दिल्ली से दोनों गाड़ियाँ कब मिलेगी, दिल्ली से चार सौ अस्सी किलोमीटर दूर दोनों गाड़ियाँ मिलेगी। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा, option number C, option number C इसका आंसर होगा चार सौ अस्सी किलोमीटर। तो क्वेश्चन देखिए दोस्तों, सुभाष तथा सुशील अपने घर से आठ किलोमीटर की दूरी जाने के लिए चलना आरंभ करते हैं तथा एक दूसरे की ओर चलते हैं। वे एक घंटे पंद्रह मिनट बाद मिलते हैं। यदि सुभाष चार किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से चले तो सुशील की औसत चाल कितनी होगी। तो देखिए हल करते हैं। तो देखिए दोस्तों, सुभाष और सुशील अपने घर से चलना आरंभ करते हैं और एक दूसरे के विपरीत चल रहे हैं और टोटल दूरी कितनी है उनकी, आठ किलोमीटर है। सुभाष जो है इधर से चल रहा है और सुशील इस साइड से चल रहा है, तो वो दोनों एक दूसरे से एक घंटा पंद्रह मिनट बाद मिल रहे हैं, एक घंटा पंद्रह मिनट बाद मिल रहे हैं, सेम समय पे मिल रहे हैं दोनों, यहाँ पे कहीं मिल रहे हैं। तो हमसे क्या बोल रहे हैं क्वेश्चन आगे, यदि सुभाष चार किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से चले तो सुशील की औसत चाल कितनी होगी, सुशील की औसत चाल कितनी होगी ये ज्ञात करना है। तो एक घंटा पंद्रह मिनट, देखिए time यहाँ पे दिया है एक घंटा पंद्रह मिनट दिया है, तो इसे पंद्रह मिनट को घंटे में कन्वर्ट करेंगे तो साठ से भाग दे देते हैं, पंद्रह चौके साठ, एक सही एक बटे चार, तो ये कितना हो जाएगा चार कम चार और एक पाँच, पाँच बटे चार। time कितना निकल गया, पाँच बटे चार निकल गया। फिर आगे क्वेश्चन में बोल रहा है सुबह चार किलोमीटर प्रति घंटा की औसत चाल से चले, सुभाष जो है, सुभाष चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। तो देखिए सुभाष की हमें time भी मालूम है, सुभाष का time भी पता है, चाल भी पता है, तो distance निकल जाएगी। distance बराबर क्या होता है, चाल गुणित समय। चाल कितनी है चार और time हो गया पाँच बटे चार। देखिए चार से चार कैंसिल हो गया तो दूरी कितनी निकल गई, पाँच निकल गई। और टोटल कितनी दूरी है, आठ किलोमीटर दूरी है। आठ में से पाँच जो है वो सुशील ने निकाल तय कर लिया, तो बची कितनी, तीन किलोमीटर। जो सॉरी सुभाष ने तय कर लिया आठ में से पाँच किलोमीटर, तो बची तीन किलोमीटर दूरी सुशील तय करेगा।
सुशील की हमें दूरी पता है और time भी पता है। देखिए दोनों तो सेम time ले रहे हैं, देखिए एक घंटे पंद्रह मिनट बाद मिल रहे हैं। तो हमें सुशील की distance पता है तीन किलोमीटर हो गई और time कितना है पाँच बटे चार। तो हमसे क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, सुशील की औसत चाल कितनी होगी। चाल चाल निकालना है। चाल बराबर क्या होता है, distance अपॉन time. स्पीड बराबर होता है distance अपॉन time. तो देखिए distance कितनी है, तीन किलोमीटर है और time देखिए पाँच बटे चार। ये चार ऊपर चल जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा, बारह बटे पाँच। तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस, यानी कि दो सही दो बटे पाँच। हम इसे लिख दो सही दो बटे पाँच लिख सकते हैं, पाँच दूनी दस और दो बारह, बारह बटे पाँच। तो सुशील की औसत चाल कितनी होगी, सुशील की औसत चाल होगी दो सही दो बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा। दो सही दो बटे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलिए। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को देखते हैं। एक व्यक्ति किसी दूरी को तय करने में पैदल चलकर जाने तथा घुड़सवारी द्वारा वापस आने में चार घंटे तीस मिनट का समय लेता है। वह उसी दूरी को पैदल चलकर जाने तथा आने में आठ घंटे बीस मिनट का समय लेता है। तो उसी दूरी को घुड़सवारी द्वारा जाने तथा आने में कितना समय लेगा। तो देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, इससे पहले भी हम एक इस तरह का क्वेश्चन हल कर सक चुके हैं। तो देखिए हल करते हैं इसे, डा, डायग्राम से समझते हैं। देखिए एक व्यक्ति जो है यहाँ से यहाँ तक जाने, यहाँ से यहाँ तक तो पैदल जाता है और घुड़सवारी द्वारा वापस आता है तो वो चार घंटे तीस मिनट का समय लेता है। और क्वेश्चन की सेकंड कंडीशन में क्या बोल रहा है, अगर वो यहाँ से यहाँ तक दोनों तरफ पैदल जाए, जाए भी पैदल और आए भी पैदल, तो आठ घंटे बीस मिनट का समय लगता है उसे, आठ घंटे बीस मिनट का समय लेता है। तो देखिए अगर मैं इसे दो से डिवाइड कर दूं तो एक तरफ पैदल जाने का समय निकल जाएगा, तो एक कितना आ जाएगा, चार घंटे दस मिनट आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाली कंडीशन में वो जा तो रहा है पैदल लेकिन आ रहा है घुड़सवारी से, और देखिए पैदल जाने का time एक तरफ जाने का हमें पता है, तो अगर मैं इससे माइनस कर दूं, चार घंटे दस मिनट माइनस कर दूं, तो हमें एक तरफ पैदल जाने का time, घुड़सवारी से जाने का आने का समय मिल जाएगा। तो यहाँ से घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस मिनट बच जाएगा। अगर वो एक साइड बीस मिनट में घुड़सवारी से जाता है तो दोनों साइड कितने मिनट में जाएगा, बीस धन बीस बराबर कितना हो गया, चालीस। तो हमारा आंसर होगा चालीस मिनट। अगले क्वेश्चन पे चलिए।
तो दोस्तों ये Time and distance का लास्ट क्वेश्चन है। दो रेलगाड़ी क्रमशः स्टेशन ए तथा बी से क्रमशः 50 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 60 किलोमीटर प्रति घंटे की औसत चाल से एक दूसरे की ओर एक ही समय में चलकर आराम चलना आरंभ करती है। जब ये परस्पर मिलती हैं तो दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी से 120 किलोमीटर अधिक चल चुकी होती है। ए तथा बी के बीच की दूरी कितनी है? तो देखिए हल करते हैं इसे। तो देखिए दोस्तों, दो रेलगाड़ी दो रेलगाड़ी ए से बी, ए हो गया ए, ए हो गया बी, एक दूसरे की विपरीत दिशा में आ रही हैं। तो देखिए निरपेक्ष चाल हो गई, यानी कि एक आ रही है पचास की स्पीड से, पहली ये वाली इधर जा रही है पचास की स्पीड से और ये इधर आ रही है साठ की स्पीड से। ये एक दूसरे के यानी कि निरपेक्ष चाल हो गई, एक दूसरे की विपरीत दिशा में जा रही है, यानी कि जुड़ेंगी। अगर एक ही दिशा में चलती हैं तो घटती हैं। फिर आगे बोल रहा है दूसरी रेलगाड़ी पहली रेलगाड़ी से 120 किलोमीटर अधिक चल चुकी होती है। जी जब ये परस्पर मिलती हैं तो पहली रेलगाड़ी दूसरी रेलगाड़ी से 120 किलोमीटर अधिक चल चुकी है, यानी कि दूसरी जो रेलगाड़ी है बी, ए से कितनी अधिक चल रही है? 120 किलोमीटर। तो दूरी कितनी हो गई? 120 हो गई। और देखिए इन दोनों की चाल, इन दोनों की चाल में अंतर कितने का है? 10 का अंतर है। तो ये हो गई स्पीड हमारी और ये हो गई दूरी हो गई। जब हमें distance पता है और time पता है तो हम स्पीड पता है, distance पता है, स्पीड पता है, तो हम time निकाल सकते हैं। Time बराबर होता है distance अपॉन स्पीड। तो distance कितनी है? 120 और time है 10। तो 10 से 120 को काटेंगे तो कितना आ जाएगा? 12। Time कितना निकल गया हमारा? 12 निकल गया। Time जो है हमारा 12 निकल गया। आपको क्वेश्चन के पहले बताया था ये निरपेक्ष चालें तो जुड़ेंगी। पहली चल रही है 50 की स्पीड से और दूसरी चल रही है 60 की स्पीड से। टोटल कितनी हो गई? 110 हो गई। तो हमसे क्वेश्चन में पूछा है ए तथा बी के बीच की दूरी कितनी है। तो देखिए हमें दूरी कितनी है, दूरी दी है हमें 110 किलोमीटर आ गई। देखिए चाल जो है 110 किलोमीटर आ गई। तो दूरी हमें निकालना है दोनों के बीच की, तो दूरी कैसे निकालेंगे? Distance बराबर होता है स्पीड इंटू time. तो स्पीड कितनी है? ये देखिए 110, आपेक्षिक चाल निरपेक्ष गुड़ी टाइम कितना है, बारह घंटे ले रही है, तो इसको पूरा करेंगे तो ये आ जाएगा तेरह सौ बीस। तो दोनों के बीच की दूरी कितनी है, तेरह सौ बीस किलोमीटर, ऑप्शन नंबर सी। तो दोस्तों Time and distance नाम का चैप्टर आज ख़त्म होता है। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम ट्रेन पढ़ेंगे। तो वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर तो कर ही दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो कैसा लगा।